हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Everyday New में। दोस्तों RRB ALP and technician के छात्रों के लिए एक और जोन से बड़ी अपडेट आ चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, कई ट्रेड वाले छात्र हैं जिनकी Joining Letter आ चुकी है और 29 जुलाई से इन टेक्नीशियन वाले छात्रों की ज्वाइनिंग स्टार्ट होने वाली है। फ्रेंड्स, यहाँ पे Inter-State Quarantine की नोटिस भी Joining Letter के साथ में भेजी गई है, यानी अगर दूसरे स्टेट से यहाँ पे ज्वाइनिंग के लिए जाते हो तो कोविड नाइन्टीन के कारण कुछ नॉर्म्स है फ्रेंड्स, कुछ रूल्स हैं, उसको आपको फॉलो करने होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, सारा कुछ डिटेल्स देखते हैं, Joining Letter देखते हैं। इसके बाद काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पे भेजे गए हैं, तो ये भी जानेंगे कि कैसे डॉक्यूमेंट्स को बनवाने हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट के लिए। तो ये रही फ्रेंड्स कैंडिडेट की ऑफिशियल Joining Letter, जो कि दोस्तों ईमेल पे कैंडिडेट को भेजे गए हैं। दक्षिण पश्चिम रेलवे, साउथ वेस्टर्न रेलवे, यानी दोस्तों आरआरबी बेंगलोर जोन वाले छात्रों की Joining Letter आनी शुरू हुई है और कई ट्रेड हैं फ्रेंड्स जिनके Joining Letter अभी आए हैं। Divisional office personnel branch, date देखिए दो छः दो हज़ार बीस, offer of appointment as technician grade three train lighting electrical in level two seven CPC. तो ये जो ज्वाइनिंग है फ्रेंड्स आपके ट्रेन लाइटिंग वाले छात्रों की जारी की गई है। अब इसमें देखिए स्टाइपेंड उन्नीस हज़ार नौ सौ पर मंथ आपको दिए जाएंगे, प्लस डियरनेस अलाउंस दिए जाएंगे। इसके बाद सारा कुछ जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ओथ भी लेने होते हैं तो आपको नाम इसमें लिखने होंगे। इसके बाद नेक्स्ट कब आपको बुलाया गया है और कहाँ पे ज्वाइनिंग के लिए बुलाया गया है, तो ये पूरे एड्रेस आपका दिया गया है, देख सकते हो। और ट्रेन लाइटिंग वाले छात्र हैं, इनकी ज्वाइनिंग चार आठ दो हज़ार बीस को सुबह दस बजे होने वाली है, तो सारा कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना होगा। उसी तरह से अदर अदर ट्रेड वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए भी दूसरे डेट्स दिए गए हैं, जो कि थोड़ी देर में आपको यहाँ पे मैं बता दूंगा। नेक्स्ट बात करें फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिए single journey second class free pass भी दिया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए। बाकी ओबीसी अनरिजर्व कैटेगरी वाले हैं उनको कोई भी पास फ्री में नहीं दिया जा रहा है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए सारा कुछ कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं वो मेंशन कर दिया गया है कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेके आना है बनवा के, कास्ट सर्टिफिकेट का परफॉर्मा दिया गया है वो भी बनवा के लेके जाना है, परफॉर्मा ऑफ इंडेमनिटी बॉन्ड दिया गया है वो भी बनवा लेना है, agreement bond, agreement for apprentice और पैन कार्ड और आधार कार्ड भी आपको लेके जाना होगा। इसके बाद एक्सेप्ट करते हो तो सिग्नेचर यहाँ पे करना है, स्टेशन और डेट यानी प्लेस और डेट आपको यहाँ पे लिखना है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो आपका ज्वाइनिंग हो रहा है ये बेंगलोर के अंतर्गत हो रहा है, यानी कर्नाटका स्टेट के अंतर्गत हो रहा है। तो कोविड नाइन्टीन के कारण फ्रेंड्स यहाँ के गवर्नमेंट ने एक इस तरह से रूल्स निकाला हुआ है, department of health and family welfare government of Karnataka. अब जो भी इंटर स्टेट यानी दूसरे स्टेट से यहाँ पे जाते हैं तो इसके लिए कुछ रूल्स है, इसको आपको फॉलो करने होंगे। तो फर्स्ट में देखिए मेंशन किया गया है mandatory self registration on Seva Sindhu portal by all travellers before entering Karnataka. तो कर्नाटका में एंट्री चाहते हो तो ऐसे केस में सबसे पहले तो आपको सेल्फ रजिस्ट्रेशन करना होगा सेवा सिंधु पोर्टल पे। तो ऐप डाउनलोड कर सकते हो या फिर दोस्तों ऑनलाइन भी इसको फिलअप कर सकते हो। अब इसमें क्या क्या डिटेल्स आपसे मांगे जा रहे हैं, तो नेम, एड्रेस, मोबाइल नंबर आपको देने होंगे। नो अप्रूवल रिक्वायर्ड, कोई अप्रूवल यहाँ पे जरूरत नहीं है कि डीएम का अप्रूवल या फिर किसी का, सिर्फ नेम और ये सब आपको डालने होंगे।
Use of same mobile number for multiple registration not allowed except in the case of family, यानी फैमिली के साथ जा रहे हो तो एक ही नंबर आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के लिए उपयोग कर सकते हो। इसके बाद Business visitors to give details, यानी बिजनेस विजिटर्स हो तो ऐसे केस में आपको क्या क्या डिटेल्स देने हैं। Transit travellers to provide address in the destination state and indicate exit check post from Karnataka. और जो ट्रांजिट ट्रेवलर्स यानी कुछ थोड़े समय के लिए वहां पे कुछ काम से जाएंगे फिर वापस लौट के आ जाएंगे, वैसे कैंडिडेट भी यहाँ पे जो है डिटेल्स अपना डाल सकते हो। तो सेवा सिंधु ऐप है फ्रेंड्स, पोर्टल है, यहाँ पे जाके आपको सबसे पहले तो डिटेल्स फिलअप करने होंगे। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, health screening of all incoming person at entry point. अब ये रूल दोस्तों सभी जोन में नहीं है। आप लोगों ने कल के भी वीडियो में देखा कई जोन्स की ज्वाइनिंग आई थी तो वहां पे सिर्फ और सिर्फ जो नॉर्मल होते हैं वही फॉलो करने हैं, मास्क लगा के जाना है, सैनिटाइजर आपको लेके जाने हैं, इसके बाद सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करने हैं। ये कर्नाटका में जो जा रहे हैं ज्वाइनिंग के लिए उनके लिए यहाँ पे भेजे गए हैं। इसके बाद देखिए border check post, airport, railway station and bus stand, सभी जगह आपके यहाँ पे हेल्थ स्क्रीनिंग चेक किए जा सकते हैं। Home quarantine hand sampling on hand for fourteen days, home quarantine का भी यहाँ पे व्यवस्था किया गया है चौदह दिन का। अब किनके किनके लिए होम क्वारंटाइन है वो यहाँ पे देख लीजिए। क्वारंटाइन नॉर्म्स में है symptomatic on arrival from any state, यानी जो दूसरे स्टेट से कर्नाटका में जाते हैं यानी परमानेंट रहने या फिर कर्नाटका के ही कैंडिडेट हैं, जो लोग हैं जो अदर स्टेट में रहते हैं और कर्नाटका में आते हैं, तो ऐसे केस में यहाँ पे फ्रेंड्स सात दिन का उनको हॉस्पिटल आइसोलेशन दिया जाएगा। तो ये जरूरी नहीं है। यहाँ पे देख लीजिए बिजनेस के लिए जो जाते हैं उनके लिए यहाँ पे रूल दिया गया है, तो नो क्वारंटाइन, इनको कोई क्वारंटाइन की जरूरत नहीं है। No hand stamping for business visitor, तो कोई हैंड पे जो स्टाम्प लगता है वो नहीं लगाया जाएगा बिजनेस के पर्पस के लिए जाते हैं तो। इसके बाद transit traveller from other state, तो जो थोड़े समय के लिए ज्वाइनिंग के लिए जाते हैं और फिर वापस आने होते हैं तो ऐसे कैंडिडेट ट्रांजिट ट्रेवलर में आ सकते हैं। तो transit traveller from other state में देखिए, to establish that one is transit traveller person should show flight या फिर train ticket for onward journey which should not be more than one day later from the date of arrival, यानी जिस दिन आप लोग पहुंचते हो आपको फ्लाइट uh, की टिकट या फिर ट्रेन की टिकट उनको दिखाना होगा। In case one is travelling by road, road से अगर ट्रेवल कर रहे हो, he she should provide the identity proof and address proof, identity proof या फिर एड्रेस प्रूफ आपसे मांगा जा सकता है। Such traveller should be hand stamped if travelling by road as transit traveller, अगर रोड से जाते हो तो ऐसे केस में हैंड स्टाम्प लगाया जा सकता है ट्रांजिट ट्रेवलर के फॉर्म में। ट्रेन से जो प्लेन से जाते हो तो यहाँ पे आपको जो भी है स्टाम्प नहीं लगाया जाएगा और आपको जो काम है वो काम करके दोस्तों जल्द से जल्द वहां से लौट जाने होंगे। इसके बाद होम क्वारंटाइन स्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट के बारे में रूरल एरिया में क्या क्या रूल्स है, बीबीएमपी और अर्बन एरिया में क्या क्या रूल्स है वो दिया गया है कर्नाटका स्टेट के लिए। इसके बाद नेक्स्ट देख लिया आप लोग महाराष्ट्र के कैंडिडेट के लिए अलग से ही बोला गया है, जो कि महाराष्ट्र में आपको पता है सबसे ज्यादा कोविड नाइन्टीन केसेस हैं। तो यहाँ से अगर आप लोग आते हो महाराष्ट्र वाले कैंडिडेट हो जा रहे हो ज्वाइनिंग के लिए तो देख लीजिए फ्रेंड्स, जो ट्रांजिट वाला है वो देख लीजिए। ट्रांजिट ट्रेवलर के अंतर्गत आते हो तो ऐसे केस में आपको ट्रेन टिकट या फिर फ्लाइट टिकट जो भी है दिखाना होगा। और इसके बाद अगर रोड से आते हो तो वही एड्रेस प्रूफ आपको दिखाना होगा। और यहाँ पे ट्रांजिट ट्रेवलर के फॉर्म में अगर रोड से आते हो तो यहाँ पे स्टाम्प लगाया जा सकता है। तो इस प्रकार से दोस्तों क्वारंटाइन का जो प्रोसेस है, कुछ नॉर्म्स है, रूल्स है, वो फॉलो आपको करने होंगे। खास करके देखा जाए फ्रेंड्स तो अभी ये रूल निकाले गए हैं, लेकिन ज्वाइनिंग में अभी आपका अच्छा खासा समय मिला है। तो हो सकता है फ्रेंड्स कि उस समय तक, ज्वाइनिंग के समय तक अगर कुछ कंडीशन ठीक ठाक रही तो ये सारे फॉलो भी आपको नहीं करने पड़ेंगे। अब देखिए ये तो आपका था दोस्तों कुछ नॉर्म्स। अब रही फ्रेंड्स सेकंड ट्रेड वालों की Joining Letter. तो देखिए ये भी आपके आरआरबी बेंगलोर जोन यानी साउथ वेस्टर्न रेलवे के ही छात्र हैं जिनकी Joining Letter आई हुई है। हुबली डिवीजन इनको भी अलॉट किए गए हैं और उनतीस पाँच दो हज़ार बीस के डेट में इनकी Joining Letter आ चुकी है। Call letter cum offer of appointment. अब इसमें देखिए डिटेल्स कैंडिडेट के मेंशन है। इसके बाद ये जो ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट है फ्रेंड्स किस पोस्ट के लिए है, तो offer of appointment as technician grade three signal और टेलीकम्युनिकेशन। तो सिग्नल और टेलीकम्युनिकेशन वाले कैंडिडेट की भी दोस्तों Joining Letter आ चुकी है। यहाँ से आप लोग देख सकते हो सारा कुछ जो भी मेंशन किए गए हैं कि आपको यहाँ पे टेम्पररी बेसिस पे ही अभी जॉब मिल रही है, बाकी जो ट्रेनिंग के बाद ही आपको दोस्तों परमानेंट बेसिस पे जॉब मिलेंगी। इसके बाद कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना है सब कुछ यहाँ पे मेंशन है, पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट फोर नंबर पॉइंट देख लीजिए फ्रेंड्स, कई कैंडिडेट का सवाल रहता है कि अगर इस प्रकार से लिखा रहा Joining Letter में you will have to pass the necessary medical examination before your appointment, you will have to pay rupees twenty four towards medical examination fee. तो क्या यहाँ पे Joining Letter में लिखा रहा है तो बाद में भी मेडिकल होंगे? तो ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। देखिए Joining Letter में ही इसको कट कर दिया गया है, यानी बाद में आपके कोई भी मेडिकल टेस्ट नहीं होने वाले हैं, जो आपका मेडिकल टेस्ट हो गया वही आपका फाइनल है, आपके बस ज्वाइनिंग ही मिलेंगे। इसके बाद नेक्स्ट है तो स्टाम्प टेन रुपीज वैल्यू का जो स्पेशल एडहेसिव पेपर होता है उसको चिपका के दोस्तों आपको यहाँ पे बनवाना होगा एग्रीमेंट बॉन्ड या फिर जो सर्विस बॉन्ड होता है उसको। इसके बाद देख लीजिए ट्रेनिंग की बात करें तो इनिशियल ट्रेनिंग 12 मंथ्स यानी 52 वीक्स का चलेगा, क्योंकि सिग्नल और टेलीकॉम का है तो यहाँ पे 12 मंथ का चलता है। बाकी जो IT वाले ट्रेड है वहाँ पे 6 मंथ का ही दोस्तों आपकी ट्रेनिंग चलती है। उन्नीस हज़ार नौ सौ प्लस डियरनेस अलाउंस आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। इसके बाद देखिए ओथ भी लेने होते हैं तो यहाँ पे आपको अपना नाम लिखने होंगे। नेक्स्ट बात करें फ्रेंड्स तो नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए कब कैंडिडेट को पहुंचने हैं सिग्नल और टेलीकॉम वाले को, तो डिटेल्स दिए गए हैं। इनको यहाँ पे उनतीस छः दो हज़ार बीस के डेट में पहुंच के ज्वाइनिंग करवाने हैं सुबह दस बजे। तो उनतीस छः दो हज़ार बीस को सिग्नल और टेलीकॉम वाले को पहुंचना है। यहाँ पे भी S C S T candidate है उनके लिए जो a single journey second class pass होता है वो फ्री पास दिया जा रहा है। न्यू पेंशन रूल के अकॉर्डिंग आपको एनपीएस फॉर्म भी फिलअप करके लेके जाना होगा, या फिर वहीं पे दोस्तों एनपीएस फॉर्म मिलेगा वहां पे भी फिलअप कर सकते हो। देखिए सारा कोई डॉक्यूमेंट अटैच कर दिया गया है, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको बनवा के लेके जाना है। इसके बाद प्लेस और date, signature of the candidate, और इसके बाद नीचे ब्लॉक लेटर में अपना नाम और यहाँ पे एड्रेस आपको लिख के लेके जाना है। अब चलिए बात कर लेते हैं फ्रेंड्स सारे डॉक्यूमेंट्स की जो यहाँ पे भेजे गए हैं।
तो ये रहे फ्रेंड्स सारे डॉक्यूमेंट जो कि कैंडिडेट को भेजे गए हैं। यहाँ पे देख लीजिए, फर्स्ट जो डॉक्यूमेंट भेजा गया है वो अटेस्टेशन फॉर्म का परफॉर्मा है, यानी साक्ष्यांकन प्रपत्र का। तो इसको सभी कैंडिडेट को फिलअप करने होंगे और लगभग थ्री कॉपीज आपको निकालने हैं फ्रेंड्स, सभी को अपने हैंड राइटिंग से ही भरना है। पोस्ट लिख दीजिएगा, यहाँ पे जो रोल नंबर है वो लिख दीजिएगा, यहाँ पे आपका recent colour passport size photo आ जाएगा। और इसको फिलअप करने के लिए पहले से मैंने वीडियो बना रखी है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा कि कैसे आपको step by step attestation form को फिलअप करना है, वहां से देख लीजिए, रेफरेंस ले लीजिए और सारा कुछ आपको फिलअप कर लेना होगा। इसके बाद नेक्स्ट बात करें तो सिग्नेचर लास्ट में करने होते हैं, तो सिग्नेचर कर दीजिएगा, प्लेस आप लोग लिख दीजिएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आइडेंटिटी सर्टिफिकेट, तो यहाँ पे आठ ऑफिसर के नाम दिए गए हैं, किसी भी एक ऑफिसर से आप लोग सिग्नेचर ले सकते हो। आपका बेसिक डिटेल यहाँ पे आएगा, उनके सिग्नेचर और यहाँ पे डिटेल्स आ जाएंगे। इसके बाद प्लेस डेट और ये जो ऑफिस के थ्रू ही भरा जाएगा। नेक्स्ट बात आती है फ्रेंड्स कैरेक्टर सर्टिफिकेट की, तो देखिए इस तरह से परफॉर्मा दिया गया है, तो ये तो आपका गजेटेड ऑफिसर से ही बनवाना होगा। तो फर्स्ट गजेटेड ऑफिसर का सिग्नेचर, डेजिग्नेशन, प्लेस और डेट, और इसके बाद सेकंड गजेटेड ऑफिसर का सिग्नेचर, डेजिग्नेशन, प्लेस और डेट, और इसके बाद थर्ड देखिए जो लास्ट आप लोगों ने जहां से पढ़ाई की हो, head of the educational institution last attendant, वहां से आपको उस कॉलेज के प्रिंसिपल या फिर डायरेक्टर या फिर जो हेड मास्टर होंगे सिग्नेचर करके डेजिग्नेशन, प्लेस और डेट करवा के लेके जाना होगा। इसके बाद इसको अटेस्टेड करवा लेना है किससे, तो फर्स्ट क्लास एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट से या फिर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से या फिर सब डिविजनल मजिस्ट्रेट से, तो इनके सिग्नेचर डेजिग्नेशन आ जाएंगे, अटेस्टेड कर देंगे, प्लेस और डेट आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी बन जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स डीड ऑफ इंडेमनिटी, तो डीड ऑफ इंडेमनिटी के लिए बोला गया है special adhesive stamp before filling the form. तो ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट में बोला गया है कि टेन रुपीज वैल्यू का आपको स्पेशल एडहेसिव चिपकाना होगा, तो इसका प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा, कोर्ट में चले जाएगा फ्रेंड्स, जो सिविल कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आपका होगा, और वहां पे आपको दस रुपए वैल्यू का चिपका देने होंगे, वकील से लॉयर से आपको मिलने हैं और सारा कुछ दोस्तों ये आपका बन जाएगा। मजिस्ट्रेट का इस पर सिग्नेचर हो जाएगा, नोटरी का सिग्नेचर हो जाएगा, इसके बाद आपका सिग्नेचर आ जाएगा ट्रेनी में, और यहाँ पे जो श्योरिटी लेंगे उनका यहाँ पे आ जाएगा दोस्तों सिग्नेचर। इसके बाद विटनेस की जरूरत होती है, तो आप लोग ट्रेनी हो तो आपका सिग्नेचर, नेम और डेट, और आपके फैमिली मेंबर के दो यहाँ पे विटनेस बन सकते हैं, तो signature, name, address, date, signature, name, address, date. इसके बाद जिनसे श्योरिटी करवा रहे हो तो वो श्योरिटी के रिगार्डिंग है, उनके signature, name, address, office and place. और इसके बाद जो श्योरिटी लेंगे उनके रिगार्डिंग दो विटनेस चाहिए, जो कि कोई भी इंप्लॉय हो सकते हैं, तो यहाँ पे सिग्नेचर दोनों कर देंगे तो ये आपका बन जाएगा। ध्यान रखिएगा जो श्योरिटी लेने वाले होंगे कम से कम twenty eight hundred plus grade pay वाले होने चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट बात करें फ्रेंड्स, तो यहाँ पे सर्टिफिकेट रिगार्डिंग पे श्योरिटी, तो श्योरिटी का कितना पेमेंट है सब कुछ इसके रिगार्डिंग एक सर्टिफिकेट बनवाने होंगे, तो इस तरह से बनवा लीजिएगा। जिस ऑफिस में वो काम करते हैं आपके श्योरिटी, उनका यहाँ पे मुहर लग जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है फ्रेंड्स ओबीसी के लिए कास्ट सर्टिफिकेट का परफॉर्मा दिया गया है, तो इसी फॉर्मेट में आपको बनवा लेना है। और यहाँ पे एस सी एस टी का कास्ट सर्टिफिकेट का परफॉर्मा दिया गया है, जो कि ज्वाइनिंग के समय आपके लगेंगे ही। नेक्स्ट है फ्रेंड्स एफिडेविट का, तो एक एफिडेविट बनवाने होंगे, वो भी कोर्ट से बनेगा और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का यहाँ पे सिग्नेचर आ जाएगा, तो सारा कुछ डिटेल्स फिलअप हो जाएगा। इसको चाहते हो फ्रेंड्स तो आप लोग पचास रुपए के नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पे बनवा सकते हो, या फिर टेन रुपीज वैल्यू का जो स्पेशल एडहेसिव है उसको भी चिपका के इसको बनवा सकते हो कोर्ट से। सारा कुछ डिटेल्स अपना ही देना है इस तरह से, signature, name of candidate, full address. इसके बाद नेक्स्ट है फ्रेंड्स फॉर्म ऑफ एग्रीमेंट का, तो देखिए बहुत सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पे भेजे गए हैं, तो एग्रीमेंट एक बनवाने होंगे आप लोगों के लिए।
तो एग्रीमेंट के लिए ये जो है दोस्तों कम से कम पचास रुपये या फिर हंड्रेड रुपीज़ के नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पे कोर्ट से ही आपको बनवा लेने होंगे, या फिर वही दस रुपये के स्पेशल एडहेसिव चिपका के ही आपको बनवाने होंगे। तो party of the first part में आपका सिग्नेचर आ जाएगा, कैंडिडेट का सिग्नेचर, यहाँ पे विटनेस जो आपके फैमिली मेंबर के दो हो सकते हैं। इसके बाद party of the second part में आपके गार्जियन या फिर जो फादर हैं उनके सिग्नेचर, और विटनेस में दो विटनेस का जरूरत होगा तो आपके फैमिली मेंबर के ही ये भी हो सकते हैं। बाकी दोस्तों ये जो स्थान है इसको खाली छोड़ देने हैं, इस प्लेस को नहीं भरने हैं, ऑफिस के थ्रू ही फिलअप किए जाएंगे। तो इतने सारे डॉक्यूमेंट हैं दोस्तों जो कि भेजे गए थे। तो अभी दो अपडेट आई हुई है फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कोई भी क्वेरी है कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, जैसे ही और अपडेट आते हैं आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि अपडेट आपको मिलती रहे।